कोई भी एग्जाम अगर आप टैकल कर रहे हैं तो उस एग्जाम में आपको उस एग्जाम के बारे में जानना, उस एग्जाम के सारे पर्सपेक्टिव को जानना, उसके बाद एक सही रणनीति बनाना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। अगर बिना रणनीति के आप किसी युद्ध में कूदेंगे तो उस युद्ध में आपका हारना तय होता है। नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का Basic Siksha के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। मैं अमित तिवारी आप लोगों का Political Science मेंटर एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो पिछले दो वीडियो में मैंने आप लोगों को डिटेल्ड एनालिसिस बताया कि किस चैप्टर से Political Science में कितने क्वेश्चंस आए थे, क्या उसका एनालिसिस रहा, किस तरह से आपको किस किस जो टॉपिक्स रहते हैं उनको टैकल करना होता है। फिर मैंने आपको डिटेल सिलेबस भी बताया और अब हम लोग आ चुके हैं स्ट्रैटेजी के बारे में कि सारी चीजें जानने के बाद हमारी प्रॉपर स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए और सही समय पे हमें स्टार्ट करना चाहिए। सबसे पहले तो परफेक्ट टाइम होना चाहिए कि आपको स्टार्ट करना है और परफेक्ट समय पे आपको स्टार्ट करना चाहिए, ठीक है। और अगर हम लोग एक स्ट्रैटेजी की बात करें तो आपको सबसे पहले अपने सिलेबस को जानना चाहिए। अगर अभी भी आप लोगों ने सिलेबस नहीं जाना है अपना, तो जाके आप सिलेबस को देख लीजिए, जिसके मैंने बारे में मैंने डिटेल एनालिसिस बताया है, हर एक चैप्टर वाइज भी बताया है और उस सिलेबस का भी मैंने डिटेल एनालिसिस बताया है, ठीक है। उसके बाद आपको पीवाईक्यू एनालिसिस करना चाहिए, जो कि मैंने डिटेल एनालिसिस के वीडियो में भी बताया था कि किस चैप्टर से किस तरह के पीवाईक्यूज आए, कितने पीवाईक्यूज आए वो तो सही है, किस तरह के आए, क्या एमसीक्यू आया, मैच द फॉलोइंग आया, एजर्जन रीजनिंग क्या आया, या केस स्टडी का आया, पैराग्राफ का आया, किस तरह के आए क्वेश्चंस, वो जानना जरूरी है ताकि आपको पता चल सके कि आप जिस एग्जाम के लिए जा रहे हैं उस हिसाब से किस तरह से आपको जाना है। जैसे बोर्ड्स के लिए आप अगर जा रहे हैं तो आपको पैराग्राफ के पांच पॉइंट्स याद रहने चाहिए कि अगर कोई पैराग्राफ है तो उसका इंट्रोडक्शन क्या है, कंक्लूजन क्या है, उसके पांच पॉइंट्स क्या है, ताकि मैं उसको लिख करके क्या कर सकूं, स्कोर अच्छा कर सकूं। लेकिन वहीं अगर आप वन आ, ऐसे एग्जाम्स के लिए जा रहे हैं जो वन डे एग्जाम्स हैं, इसको तो मैं वन डे ही कंसिडर करूंगा, जहां पे आपको एमसीक्यू से डील करना है तो आपको फैक्ट शीट पे भरोसा रखना होगा, फैक्ट को ज्यादा कंसिडर करना होगा, ठीक है, तो वो जानना जरूरी है। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो इस एग्जाम में है वो है एनसीईआरटी। ना एनसीईआरटी से इधर आएगा क्वेश्चन, ना एनसीईआरटी से उधर आएगा, मतलब सिर्फ एनसीईआरटी ही आपको फोकस करनी है, रेस्ट नथिंग। अब उस एनसीईआरटी में इन बिटवीन द लाइंस आपको कैसे पढ़ना है वो हम लोग बताएंगे आपको। तो एनसीईआरटी रीडिंग मल्टीपल रीडिंग होनी चाहिए, कम से कम आप जब एग्जाम हॉल में बैठे उससे पहले कम से कम छह सात बार आपका एनसीईआरटी का रीडिंग होना चाहिए, ठीक है। अब इस एनसीईआरटी के रीडिंग के बाद आपका नोट मेकिंग एक प्रोसेस आता है। नोट मेकिंग जहां पे आपको प्रॉपर नोट्स बनाने होते हैं, ठीक है। आपके पास अपने नोट्स, खुद के नोट्स बनाए हुए नोट्स होने चाहिए, क्योंकि इतनी मोटी बुक तो आप एग्जाम से एक घंटे पहले पढ़ेंगे नहीं। कम से कम पूरी बुक को आप एक ऐसे समय पे पूरी बुक को इस इतने कैपेबल हो कि चार पांच पेज में खत्म कर सकें, वो होता है नोट्स। कैसे उसको भी बनाना है उस पर भी मैं बात करूंगा। या उसके बाद प्रैक्टिस सेट, आपको DPP, monthly test, practice set, ये सब चीजें करनी होंगी।
उसके बाद कंप्लीट डाइट, स्लीप और टाइम टेबल आपका परफेक्ट होना चाहिए। इस एग्जाम में ऐसा नहीं करना है कि दो तीन समय खाए नहीं, कब खा रहे हैं कब नहीं खा रहे हैं कुछ पता नहीं, सोने के नाम पे तीन चार घंटे सो रहे हैं, ये आपकी मूर्खता होगी। प्रॉपर आपका डाइट होना चाहिए, स्लीप होना चाहिए और एक टाइम मैनेजमेंट आपका होना चाहिए, टाइम टेबल होना चाहिए। आपके पास एक टू डू लिस्ट होनी चाहिए कि आज मुझे ये ये करना है। तो ये स्टूडेंट लाइफ में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और अपने आप को रिलैक्स कीजिए और अपने लाइफ को एंजॉय कीजिए, स्ट्रेस लेकर करके नहीं चलना है, आसान है निकालना, ठीक है। तो ये जो है आपकी प्रॉपर स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। अगर आपको एड ऑन करना है तो आप एड ऑन कर सकते हैं। बाकी और भी आपको किसी चीज की वीडियो की जरूरत है तो आप उसको डिटेल में या फिर उसको आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, उस पर जरूर वीडियो लेकर के आएंगे। उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। Thank you so much.